हलो दीप हाँ थोड़ा लेट हो गया हूँ वैसे मैं reply देने में मतलब कि में को reply इसका हाथवाद देना जा स्कूल के बाद आने के पर मैं सो गया था तो उसकी वज़े से मैं reply हाथवाद देनी पाया उसके लिए मैं शमा प्रारती हूँ पर जो गिफ्ट तूने दिया है मतलब क्या बोलू मैं इतना शांदा था वो वो जो कब था वो दी बैस था मतलब आने जब खोला ना उसको तो मेरे चैरे पे अलग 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 लेवल की स्माइल थी मतलब इतना खुश हुआना मैं और मैं को पता नहीं है यह कैसे बता चला पर सच बता रहा है उंदर की खबर है कि घर में यह बात चल दी थी कि एक नया कप लेके आना है और वो मेरे लिए ही लेके आना है तो मतलब एक तो कौन सा कनेक्शन था यह जो आप तुने यह गिफ्ट सोच और वो इंप्लीमेंट हो गया यह अलग बात है पर यह बहुत चांदार था दिल से बता रहा हूं वो अलग खुशी है जो मैं पता नहीं सकता व्यक्त नहीं कर सकता वो दिल गत-गत करने वाली फीलिंग आ रही है बाकी अपना वो भी बहुत बढ़िया बुक है जो मैं अपने एक्जाम के पहले हो सका तो इसको ख़तम कर दूँगा आज ही पहला चैप्टर से स्टार्ट करेंगे और उमीद है कि अच्छा जाए मतलब आज तो मैंने इसके रिव्यूज भी पढ़े थे मतलब फ्रंस पेज पर रिव्यूज थे जो की बहुत ही एक्साइटिंग अब जल्दी जल्दी चालू करो तो आज हो सकता है मैं फर्स चैप्टर पढ़ लू रात में क्योंकि वहां मतलब खुब अच्छा रिव्यूज थे फनी है रोमैंटिक है फैंटेसी है बहुत शांदार तो हां इसको भी मैं पका बढ़ूंगा और थैंक्यू बंस अगेन मत इसको मतलब एक तो मैं अजीव लग रहा है कि मैंने सोचा नहीं था कि कि इतने दिन बाद मतलब की करीम हो गए पड़े को 10-15 दिन उसके बाद भी दीप को याद रहेगा कि गिफ्ट देना है मतलब देना क्या मैं तो मना ही किया था तो मैंको दीप को तो यादना रहे मेंक तो याद नी था और ना मैंने सोचा था कि मैं लूँगा तो ये तो अलग खुशी थी जो की मिली अनेक्सपेक्टीर सप्राइस कह सकते इसको तो एक तो ये था पर ये गलत बात है गिफ्ट देना मैं अभी भी इसके खिलाफ हूँ क्योंकि तु आ गई थी बर्दे के दिन वही बहुत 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 बढ़ी बात थी मतलब जो भी जुगाड़ की है न वो उसका मैं क्या ही बता हूँ तो हाँ तू आ गई थी वही बहुत था इसकी जरुद नहीं थी पर जो तूने दिया है वो भी बहुत बहुत शानदार है मतलब मज़ा आया थैंक यू